<laughs> हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है विनय और आप देख रहे हैं विनय की पाठशाला। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में एट्थ क्लास की एक्सरसाइज फर्स्ट एफ को सॉल्व करेंगे और उसके पहले उसमें आने वाले कुछ प्रगुण हैं, जैसे योग पर तत्समक अवयव और परिमेय संख्या में गुणा में तत्समक अवयव और उसके साथ साथ योगात्मक प्रतिलोम और गुणात्मक प्रतिलोम के बारे में भी चर्चा करेंगे। तो चलते हैं दोस्तों, बिना देर किए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं योग के तत्समक अवयव की। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि तत्समक अवयव होता क्या है। तो दोस्तों, तत्समक अवयव वो अवयव होता है जैसे योग का तत्समक अवयव। जैसे पाँच का तत्समक अवयव क्या होगा कि उसमें हम कौन सी संख्या जोड़ें कि योगफल जो संख्या है वही संख्या आ जाए। पाँच है तो पाँच ही आ जाए, कौन सी संख्या जोड़ें। इसी तरह से परिमेय संख्या अगर है तो दो बटे तीन, इसमें हम कौन सी संख्या जोड़ दें कि तत्सम कि योगफल जो है दो बटे तीन ही आए। तो सीधा सा आंसर होगा हमारा कि अगर जीरो जोड़ेंगे तो पाँच आएगा और दो बटे तीन में जीरो जोड़ेंगे तो दो बटे तीन आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि यही जो जीरो संख्या है इसी को हम लोग तत्समक अवयव कहते हैं। अतः निष्कर्ष ये निकलता है कि योग का तत्समक अवयव कौन हुआ? शून्य। अब हम लोग बात करते हैं गुणनफल के तत्समक अवयव की। तो दोस्तों, वही बात जो है गुणा के तत्समक अवयव में होगी कि जैसे हम उदाहरण के तौर पे लेते हैं आठ, तो आठ में हम किस संख्या का गुणा कर दें कि गुणनफल मेरा जो संख्या पहले थी वही संख्या है। परिमेय संख्या अगर लें तो सात बटे पाँच और इसमें हम किस संख्या का गुणा कर दें कि मेरी जो संख्या थी वही संख्या बनी रहे। तो दोस्तों, अगर हम ये बात आपसे पूछेंगे तो आपका जवाब होगा कि सर अगर हम एक का गुणा कर दें तो आठ एकम आठ वही संख्या रहेगी। इसी तरह से सात बटे पाँच में भी अगर हम एक का गुणा कर दें तो अंश में सात एकम सात और नीचे पाँच रहेगा। इसका मतलब ये हुआ कि यही जो संख्या हमारी एक है ये क्या हो जाएगी? तत्समक अवयव। तो अतः अब हम ये कह सकते हैं कि गुणा का तत्समक अवयव एक होता है। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं योगात्मक प्रतिलोम की। तो योगात्मक प्रतिलोम, प्रतिलोम का मतलब होता है दोस्तों उल्टा, प्रतिलोम का मतलब उल्टा होता है और व्युत्क्रम। अब इसको हम जैसे सबसे पहले उदाहरण के रूप में हम समझेंगे कि पाँच है और पाँच में किस संख्या को हम जोड़ दें कि तत्समक अवयव मिल जाए। क्या मिल जाए? तत्समक अवयव। योग की बात कर रहे हैं ना अभी, तो योग का तत्समक अवयव था जीरो। तो पाँच में हम कितने का गुणा कर, कितना जोड़ दें कि जीरो आ जाए। योगात्मक है ना, पाँच में कितने का योग कर दें कि जीरो आ जाए। इसी तरह से परिमेय संख्या अगर हम लेते हैं सात बटे तीन, सात बटे तीन में हम कितना जोड़ दें कि योग का तत्समक अवयव यानी जीरो आ जाए। तो दोस्तों अगर हम आपसे ये पूछेंगे तो सीधा सा आंसर ये होगा कि पाँच है तो इसमें ऋण पाँच जोड़ दो, चिन्ह बदल के, तो पाँच और पाँच कट जाएंगे, जीरो आ जाएगा। इसी तरह से सात बटे तीन में ऋण सात बटे तीन जोड़ दो तो धन और ऋण आपस में बराबर संख्याएं कट जाएंगे, जीरो हो जाएंगी। इसका मतलब ये हुआ कि योगात्मक प्रतिलोम जो संख्या होती है उसका चिन्ह बदल दो तो प्राप्त हो जाता है। अतः योगात्मक प्रतिलोम में संख्या का क्या बदल जाता है, चिन्ह बदल जाता है, चिन्ह बदल जाता है। अगर धन में संख्या है तो ऋण में हो जाएगी और ऋण में संख्या है तो धन में बदल जाएगी। अभी हम लोग प्रश्न लगाएंगे तब इसका उपयोग कैसे करेंगे वो हम लोग देखेंगे। अब हम लोग बात करते हैं इस एक्सरसाइज के अंतिम कॉन्सेप्ट की, यानी गुणात्मक प्रतिलोम की। तो दोस्तों गुणात्मक प्रतिलोम हमारा क्या होता है इसको भी हम लोग समझ लें। जैसे कोई संख्या है सात, तो गुणात्मक प्रतिलोम का मतलब इसमें हम कितने का गुणा कर दें कि गुणे का तत्समक अवयव यानी एक आ जाए। तो सात में हम कितने का गुणा कर दें कि गुणे का तत्समक अवयव एक हो जाए। इसी तरह से परिमेय संख्या मान लो दो बटे पाँच, तो इसमें हम कितने का गुणा कर दें कि गुणे का तत्समक अवयव एक आ जाए। तत्समक अवयव सदैव वही रहता है और वो एक रहता है। तो दोस्तों इसको अगर हम लोग कहेंगे तो सोचो सोचो आप कितने का गुणा करें। जी हाँ, ये जो संख्या ऊपर लिखी हुई है इसको हर में ले आओ, इसको एक बटे सात कर दो, और ये जो दो बटे पाँच लिखा हुआ है इसको हम लोग उल्टा कर दें, पाँच बटे दो कर दें। तो होगा क्या, पाँच से पाँच कट जाएगा, दो से दो कट जाएगा, एक आ जाएगा। यहाँ पे सात से सात कट जाएगा, एक आ जाएगा। तो इससे निष्कर्ष ये निकलता है कि गुणात्मक प्रतिलोम में संख्या के, कौन सी संख्या, अभी हम लोग परिमेय संख्याओं की बात कर रहे हैं ना, तो परिमेय संख्या के अंश और हर जो है आपस में कैसे हो जाते हैं, बदल जाते हैं। अंश और हर आपस में बदल जाते हैं। समझ गए ना आप लोग। तो ये थे कुछ कॉन्सेप्ट, उम्मीद करते हैं कि आप लोग इनको बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। तो दोस्तों इनका उपयोग करके आप लोग एक्सरसाइज को कीजिएगा और अगले वीडियो में हम आप लोगों को पूरी एक्सरसाइज सॉल्व करके बताएंगे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।